नमस्कार दोस्तों, देश भर में एक multi crore loan app scam करके सामने आई हैं चीजें, जिसको लेकर RBI ने भी वार्निंग जारी किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो न्यूज में, loan apps are scamming Indians by hiding the ugly details in terms and conditions, misusing the data. यहाँ पर आप एक और आर्टिकल देख पाएंगे, multi crore loan app scam caught in Hyderabad Gurgaon, RBI warning out. तो यहां पर हम समझेंगे दोस्तों कि ये पूरा मामला है क्या, क्योंकि आपको पता होगा कि डिजिटली यहां पर जिस तरह से चीजें बढ़ती जा रही हैं, हमारा डिजिटल से कनेक्ट जितना ज्यादा बढ़ते जा रहा है उसके हिसाब से यहां पर फ्रॉड भी सामने निकल कर आ रहे हैं। लेकिन ये जो पर्टिकुलर स्कैम है ये थोड़ा सा अलग है। यहां पर आपको लोन दिया जाता है, लेकिन लोन के तर्ज पर यहां पर जो चार्जेस लगाए जाते हैं, हिडन चार्जेस लगाए जाते हैं, इंटरेस्ट लगाया जाता है, वो बहुत ज्यादा हैवी होता है। वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा और ये वीडियो हम सबसे रिलेट करता है, क्योंकि आपको पता होगा कि कोविड नाइनटीन पैंडेमिक की वजह से कई सारे लोगों की जॉब चली गई है, सैलरी कम हो गई है, तो यहां पर लोगों को छोटे-छोटे लोन की आवश्यकता होती है, पांच हजार, दस हजार, किसी को लगता है एक हफ्ते के लिए मुझे जरूरत है, तो यहां पर तुरंत वो लोन के लिए अप्लाई कर देते हैं। लेकिन क्या होता है कि कई बार आप उस पर्टिकुलर साइकिल में फंसते जाते हो, आपको पता भी नहीं होता है कि आपको ये लोन लिया है, और जब एक्चुअल में लोन मिलता है बहुत कम अमाउंट मिलते हैं, यहां पर पेनल्टी बहुत ज्यादा लगाई जाती है और फिर आप उसके लिए दूसरा लोन लेते हो। तो एक पूरे साइकिल में लोग फंस चुके हैं, जिसकी वजह से कुछ सुसाइड केसेस सामने आए हैं और इसी की वजह से ये जो पूरा loan app scam है वो भारत भर में सामने निकल कर आ रहा है। तो काफी कुछ जानने को है दोस्तों, इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्स है, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहां पर समझते हैं सबसे पहले हुआ क्या है। तो ये सारी चीजें इसलिए सामने निकल कर आई दोस्तों क्योंकि पिछले हफ्ते की बात है, एक विमेन एम्प्लॉय है तेलंगाना एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट के अंदर, इसके अलावा एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, दोनों ने यहां पर सुसाइड कर लिया। क्यों कर लिया? क्योंकि यहां पर जो टेलीकॉलर्स हैं उन्होंने लगातार उनको ह्यूमिलेट किया, ब्लैकमेल किया, रिकवरी एजेंट्स के द्वारा लगातार मैसेजेस भेजे गए, जिसको देखकर उन्होंने सुसाइड कर लिया। क्योंकि यहां पर बताया जा रहा है कि उनके जो पर्सनल डिटेल्स हैं उसको सोशल मीडिया पर डाला गया और यहां पर उनको डिफॉल्ट घोषित किया गया, अब्यूसिव लैंग्वेज इस्तेमाल किया गया उनके खिलाफ, जिसकी वजह से उन्होंने यहां पर सुसाइड किया है। इसके अलावा यहां पर एक और न्यूज आप देख सकते हो, three suicides unearthed multi crore loan app scam in Hyderabad and Gurgaon, twelve arrested so far. तो और भी कुछ ऐसे ऐसे सुसाइड सामने आ रहे हैं और इसके अलावा कई लोगों ने यहां पर कंप्लेन भी दर्ज की है। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि ये instant loan app case है क्या बेसिकली। तो देखिए ये एक तरह का रैकेट चलाया जा रहा है। बेसिकली यहां पर क्या होता है कि आपको इंस्टेंट, इंस्टेंट मतलब तुरंत पर्सनल लोन ऑफर किया जाता है। आपने देखा होगा कभी आप, अ, सोशल मीडिया यूज कर रहे हैं, कोई भी चीजें अगर आप सर्च कर रहे हो नेट वगैरह पर, तो आपको कई सारे एड्स देखने को मिलते होंगे। तो वहां पर क्या होता है कि साइड में एक ऐड आएगा कि आपको पांच हजार रुपए चाहिए, तुरंत पांच मिनट के अंदर आपको मिल जाएगा, दस हजार चाहिए तुरंत आपको दस मिनट के अंदर मिल जाएगा। तो इस तरह के एड्स लगातार दिखाए जाते हैं और जिन भी लोगों को आवश्यकता होती है वो लोग क्या करते हैं, यहां पर उसका ऐप डाउनलोड कर लेते हैं। सिंपली गूगल पे प्ले स्टोर पर जाते हैं और उस लोन को अप्लाई करने के लिए उनको ऐप डाउनलोड करना पड़ता है। तो इस तरह के बहुत सारे ऐप इस समय गूगल प्ले पर अवेलेबल हैं, तो वहां पर लोग लोन अप्लाई करते हैं और तुरंत उनको लोन मिल भी जाता है। बेसिकली क्या होता है कि कुछ मिनट के अंदर जैसे ही वो अपना पर्सनल डिटेल डालते हैं, एड्रेस हो गया, नाम, एज, हर एक चीज डालते हैं। इसके अलावा तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट डालना होता है, आधार कार्ड की कॉपी डालनी होती है और पैन कार्ड, ये चार चीज डालते ही उनका जो लोन है वो तुरंत मिल जाता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है यहां पर, एक तो प्रॉब्लम यह है कि जो लोन लिया जाता है उसके ऊपर बहुत ही हैवी चार्जेस लगाए जाते हैं, इंटरेस्ट रेट लगाया जाता है। प्लस यहां पर खास बात यह है कि ये जो लोन दिया जा रहा है वो किसी ऑथराइज्ड लेंडर के द्वारा नहीं दिया जा रहा है, मतलब किसी बैंक के द्वारा नहीं दिया जा रहा है, ना तो किसी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी के द्वारा दिया जा रहा है। ये बेसिकली अनऑथराइज्ड डीलर हैं, इनका कोई भी कनेक्शन नहीं है बैंक के साथ, ना किसी एनबीएफसी के साथ। क्योंकि आपको पता होगा कि हमारे देश के अंदर जो फाइनेंशियल सिस्टम है वो एक प्रॉपर रूल्स रेगुलेशन के थ्रू चलता है। RBI जिसको रिकॉग्नाइज करती है कि ये इंस्टीट्यूशन लोन दे सकता है, ये क्रेडिट दे सकता है, वही दे पाएगा। यहां पर ये गलत चीजें की जा रही हैं, इसीलिए इसको रैकेट बोला जा रहा है। अब प्रॉब्लम यहां पर देखिए, दूसरा मैं इस पर फोकस करूंगा, दैट इज जो फीस लगाई जा रही है। बेसिकली क्या होता है, यहां पर जो लोन है वो कोई बड़ा लोन नहीं दिया जाता, कार के लिए, होम के लिए ये इतने बड़े लोन नहीं दिए जाते, छोटे-छोटे लोन दिए जाते हैं, हजार रुपए से लेकर पचास हजार तक के लोन। और कितने समय के लिए, मुश्किल से एक हफ्ता के लिए, बस एक हफ्ता के लिए आप हजार रुपए से पचास हजार तक लोन ले सकते हो। लेकिन जब आप लोन के लिए अप्लाई करते हो और जब आपके बैंक में ये पैसा आता है तो उसके ऊपर बहुत हैवी फीस लगाई जाती है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं कि अगर आपने पांच हजार रुपए का लोन अप्लाई किया है तो पांच हजार के ऊपर जस्ट सी दिस, यहां पर कंपनी जो है वो आपसे ग्यारह सौ अस्सी रुपए चार्ज करती है। मतलब आपके अकाउंट में कितने आने चाहिए थे, पांच हजार आने चाहिए थे। अगर सपोज कोई फी लगाता भी है किसी प्रकार का, तो चलिए पांच हजार में से कह सकते हैं पंद्रह रुपए बीस रुपए फीस लगा दिए, तो बाकी का चार हजार नौ सौ अस्सी देना चाहिए। लेकिन ये जो कंपनी लोन ऑफर करती है ये यहां पर ग्यारह सौ अस्सी रुपए चार्ज कर रही है। कहने का मतलब आपके अकाउंट में कितने आएंगे, तीन हजार आठ सौ बीस रुपए। कंपनी का यह कहना है कि ये हम जीएसटी लगा रहे हैं, यहां पर फीस लगा रहे हैं। तो आप कहोगे कि ये तो पहले उनको बताना चाहिए था। यही तो मेन प्रॉब्लम है कि जब आप लोन अप्लाई कर रहे हैं तो यहां पर वो आपको पहले नहीं बताएंगे, वो क्या कर देंगे, सौ पेज का यहां पर टर्म्स एंड कंडीशन डाल देंगे। अब कौन सा व्यक्ति है जो सौ पेज का यहां पर टर्म्स कंडीशन पढ़ेगा? और जब यहां पर आपके बैंक अकाउंट में ये तीन हजार आठ सौ बीस रुपए आते हैं और जब आप उनसे पूछते हो कि ये इतने क्यों आए हैं, तो वो उनका बोलना होता है कि ये हमारा फीस है, ये जीएसटी है और इसको सब कुछ काट के हम ये अमाउंट दे रहे हैं। लेकिन एक्चुअल में आपका फी कितने पर लगेगा, पांच हजार पर लगेगा। एक्चुअल में आपने लोन कितना लिया, पांच हजार लिया, लेकिन आया कितना, तीन हजार आठ सौ बीस रुपए। अब यहां पर अगर हम ऐप्स की बात करें दोस्तों, तो यहां पर आप देख सकते हो जो तेलंगाना और आंध्र प्रदेश पुलिस है उन्होंने यहाँ पर कुछ मोबाइल ऐप्स के बारे में जिक्र किया है जिसके नाम मैंने यहाँ पर लिख दिया, आप चाहें तो देख सकते हैं, जैसे कैश मामा हो गया, लोन जोन हो गया, Dhanadhan loan, cash up, cash bus, इस तरह के आपको बहुत सारे ऐप प्ले स्टोर के अंदर देखने को मिलेंगे। अगर हम कंपनीज की बात करें कि कौन इसको चला रहा है तो बहुत ज्यादा जानकारी सामने तो नहीं आई है, लेकिन यहां पर दो कंपनी का नाम आ रहा है, एक है ओनियन अनियन क्रेडिट और दूसरा है क्रेड फॉक्स टेक्नोलॉजीज। यहां पर एक और नाम सामने आया है, that is B Vishwa Chaitanya, जो डायरेक्टर हैं क्रेड फॉक्स के। और ये सारी चीजें यहां पर अभी के लिए सामने आई हैं, तो सतर्क रहिएगा, इस तरह के ऐप्स कभी भी डाउनलोड मत करिएगा। अब इनका पूरा मोडस ऑपरेंडी कैसे, मतलब ये वर्क कैसे करता है उसको हम थोड़ा समझते हैं। देखिए मैंने आपको पहले बता दिया कि कस्टमर क्या करेगा, ऐप को डाउनलोड करेगा, फिर जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो सबमिट करेगा और फाइनली जो भी लोन उसने अप्लाई किया है तो फीस वगैरह काटकर उसका लोन का अमाउंट जो है उसके बैंक के खाते में आ जाता है। अब क्या होता है कि ये जो मोबाइल ऐप है, ये जो कंपनी जिसने लोन दिया है उसके पास सब कुछ डिटेल आ गई, उसका फोन नंबर आ गया, उसके, उसके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके भी नंबर्स उनसे ले लेते हैं ये लोग, तो सभी के नंबर्स आ जाते हैं। फिर ये क्या करते हैं कि एक मोबाइल ऐप जो है वो क्या करेगा, बाकी के ये जितने भी मोबाइल ऐप्स आपको दिख रहे हैं उन सबके साथ ये नंबर शेयर कर देगा। अब इसका मेन मकसद क्या होता है, अब क्या होगा कि बाकी के जो मोबाइल ऐप्स हैं वो क्या करेंगे, उनके जो टेलीकॉलर्स हैं वो आपको फिर कॉल करना स्टार्ट कर देंगे। वो कहेंगे कि हम आपको और लोन देने के लिए तैयार हैं। सपोज आपने पहले पांच हजार रुपए का लोन दिया था, सब कुछ वेरीफाई हो गया, सब कुछ हो गया। अब यहां पर बहुत सारे टेलीकॉलर्स कॉल करेंगे आपको कि पांच हजार का आपने लोन अप्लाई किया था सर, आप और दस हजार के लिए कर सकते हैं, आप एलिजिबल हैं, यहां पर हमारे पास सब कुछ तैयार है, वेरिफिकेशन सब कुछ हो रखा है आपका, आपको कुछ भी वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है, बस आपको अप्लाई करने की जरूरत है, तो आप फिर और दस हजार ले लोगे। तो बेसिकली उनका ट्रिक ये होता है कि आपने छोटा अमाउंट लिया, पांच हजार लिया, आपके ऊपर इतना ज्यादा फीस लगा दिया जाएगा तो कुछ लोग मजबूर हो जाते हैं दूसरा लोन लेने के लिए। फिर आपके ऊपर पांच हजार का लोन लिया आपने, तीन हजार आठ सौ बीस रुपए आपके खाते में आए और इसके ऊपर क्या होगा, थर्टी फाइव परसेंट और इंटरेस्ट लगाया जाएगा, पांच हजार पर और थर्टी फाइव परसेंट इंटरेस्ट लगाया जाएगा, मतलब ले दे के आपको टोटल पे कितना करना पड़ जाएगा, छह हजार रुपए, लेकिन आपने यूज कितना किया, सिर्फ तीन हजार आठ सौ बीस रुपए। तो छह हजार ये पे करने के लिए आप क्या करोगे, और दस हजार के लिए लोन अप्लाई कर दोगे, फिर ये दस हजार का पेमेंट करने के लिए और अप्लाई कर दोगे। तो ऐसे करते करते यहां पर देखने को मिला है कि कुछ कस्टमर्स ने पचास हजार तक के लोन ले लिए हैं और इसके ऊपर पैंतीस परसेंट चार्ज लगाया जाता है। अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते हो तो ड्यू डेट के बाद जब आपका डेट निकल जाता है तो हर दिन जस्ट इमेजिन तीन हजार रुपए पेनल्टी लगाए जाते हैं हर दिन कस्टमर से। अब देखिए यहां पर क्या हो रहा है कि बहुत सारे विक्टिम्स हैं कि काफी ज्यादा अफेक्ट हो रहे हैं इसकी वजह से। कई सारे लोग ऑब्वियस सी बात है इसका पेमेंट नहीं कर पाएंगे क्योंकि इतना ज्यादा जो फीस है, लोन है, वो आपका जो पेनल्टी है वो सारी चीजें लगाई जा रही हैं। तो यहां पर अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते हो या फिर डिले होता है पेमेंट करने में, एक या दो दिन डिले भी हो गया, तो आपके ऊपर कोअर्शन किया जाता है, ब्लैकमेल किया जाता है, थ्रेट्स दिए जाते हैं आपको। यहां पर बेसिकली क्या करते हैं ये जो कंपनीज हैं, एक बार आपको लोन दे दिया, उसके बाद क्या करेंगे कि यहाँ पर आपको अलग-अलग कैटेगरीज में डाल दिया जाएगा। हर एक कस्टमर को क्या होता है, अलग-अलग कैटेगरीज में यहाँ पर डाल दिया जाता है और जो कस्टमर जिस कैटेगरी में आता है उसके हिसाब से उसको परेशान करना स्टार्ट किया जाता है। तो सबसे पहले क्या होगा कि एक बार आपका ड्यू डेट निकला, फिर दिन में आपको द-, 10 कॉल आने लग जाएंगे यहां से कि आपका पेमेंट नहीं हुआ है, पेमेंट करिए तुरंत, आपका पेमेंट नहीं हुआ है ये करिए। फिर उसके बाद क्या होता है कि अगर आप दूसरे कैटेगरी में हो, 3 दिन निकल गए आपने पेमेंट नहीं किया, आप एस टू के बकेट के कैटेगरी में आ जाओगे। तो फिर उसके बाद अब्यूसिव कॉल्स आने लगेंगे, आपके साथ गाली कर देने लगेंगे आपको, मतलब बहुत सारी चीजें होंगी। उसके बाद थ्रेट्स मिलेगा आपको, ब्लैकमेल किया जाएगा। और फाइनली फिर भी अगर आपने लोन पेमेंट नहीं किया, उसके बाद ये क्या करते हैं कि आपके रिलेटिव फ्रेंड्स का नंबर यहां पर निकाल लेते हैं और उनको व्हाट्सएप करना स्टार्ट कर देते हैं। तो एक तरह से आपको सोशल मीडिया के ऊपर हर जगह से इतना ज्यादा परेशान किया जाता है, ह्यूमिलेट किया जाता है, इसकी वजह से यहां पर सुसाइड के केसेस देखने को मिले हैं। और यहां पर आप देखोगे कि 2 लोगों ने ऑलरेडी सुसाइड कर लिया है और इसको लेकर पुलिस कंप्लेंट्स भी कई लोगों ने दर्ज की है। और इसीलिए यहां पर जो आंध्र प्रदेश पुलिस है उन्होंने एडवाइजरी जारी की है कि इस तरह के जो लोन्स हैं उसको किसी के द्वारा भी अप्लाई ना किया जाए। और यहां पर फाइनली RBI को भी इसमें हस्तक्षेप करना पड़ गया और RBI ने भी इसको लेकर जानकारी दिया कि ये हमारे अंडर में नहीं आता है, ये गलत तरीके से किया जा रहा है। यहां पर हम आपसे ये कहना चाहते हैं कि इनके द्वारा एक्सेसिव चार्जेस लगाए जा रहे हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है, हिडन चार्जेस बहुत ज्यादा है, जिसको किसी के भी द्वारा यूज नहीं करना चाहिए। लेकिन आपको पता ही है कि हमारे देश में जो फाइनेंशियल इलिटरेसी है उसकी संख्या अभी भी बहुत ज्यादा है। लोगों को फाइनेंशियल लिटरेसी पाने की काफी आवश्यकता है। इन इनफैक्ट बहुत सारे पढ़े लिखे लोग भी इसके अंदर फंस जाते हैं और बाद में पता चलता है कि इतना इंटरेस्ट लगाया जा रहा है। तो I hope दोस्तों यहां पर आपको जानकारी मिला होगा, आप भी इसके बारे में और लोगों को बताइए। मेरा आपसे यही प्रयास है। ये काफी बड़ा एक स्कैम सामने निकल कर आया। आप सोचिए छोटे-छोटे अमाउंट देते हैं, कितने लोग इसके चक्कर में आ जाते होंगे और इसके थ्रू यहां पर बहुत सारा इनके द्वारा पैसा कमाया जाता है। I hope दोस्तों इसमें सभी कुछ आपको जानने को मिल गया होगा। आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं, क्या आप मुझे इसका आंसर बता सकते हैं? इसको ध्यान से पढ़िएगा। ये क्वेश्चन क्या है, बेसिकली मैंने आपसे पूछा है कि जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता है, बैंक्स होता है, जो अलग-अलग प्रकार की एक्टिविटीज शामिल करता है, जैसे इन्वेस्टमेंट हो गया, इशू ऑफ डेट हो गया, क्रेडिट हो गया, ये जितनी भी चीजें की जाती हैं उसको हम क्या बोलते हैं, किस नाम से बुलाते हैं, क्या बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है, हमेशा की तरह मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही स्टोरीज में, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, इसका राइट आंसर एक्सप्लेनेशन आप टेलीग्राम से भी ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज स्टोरीज के फॉर्म में यहां पर डाल देता हूं, आप वहां पर जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.